तो दोस्तों, मैं आपसे इस वीडियो में BE Automobile Engineering Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि BE Automobile Engineering Course क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट होते हैं, यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और अंत में मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप BE Automobile Engineering का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो जैसे सारी बातें आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपसे BE Automobile Engineering Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों, अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि what is BE Automobile Engineering Course, यानी कि BE Automobile Engineering Course क्या है। तो बीई का मतलब होता है बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग। तो यह कोर्स एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है और इस कोर्स को आप 12th की क्लास को पास करने के बाद कर सकते हो। इस कोर्स में आपको काफ़ी बेसिक तरीके से बताया जाता है कि आपको कैसे मैन्युफैक्चरिंग और डिज़ाइनिंग करनी है ऑटोमोबाइल की। अब ऑटोमोबाइल में कई सारी चीज़ें आ जाती हैं, अब जैसे कि ट्रक, बसेस और कार्स। आप इस कोर्स के माध्यम से सीखते हो कि आप कैसे इन चीज़ों को ऑपरेट कर सकते हो। तो थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों चीज़ें आप इस कोर्स में काफ़ी अच्छे तरीके से सीखते हो। तो इस कोर्स का जो स्कोप है वो आगे जाकर काफ़ी बढ़ने वाला है। अभी मैं आपसे कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग कोर्स 4 वर्ष का कोर्स होता है और इस कोर्स में 8 सेमेस्टर होते हैं और ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग कोर्स को आप सेमेस्टर बेस के ऊपर आप इस कोर्स को पूरा करते हो। अभी दोस्तों, मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों, आप ऑटोमोबाइल इंजीनियर बन सकते हो। इसके अलावा आप डिज़ाइन इंजीनियर भी बन सकते हो, आप सेल्स ऑफिसर भी बन सकते हो। तो जैसा सब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको किस सेक्टर में जॉब मिल सकती है।
अभी आपसे मैं सब्जेक्ट डिस्कस करने वाला हूँ कि BE Automobile Engineering Course में आपको किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। तो दोस्तों, इस कोर्स में आपको technical English, engineering graphics, statistics and numerical methods, engineering thermodynamics etcetera subjects आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। इस कोर्स में आपको थ्योरी के साथ प्रैक्टिकल की नॉलेज भी दी जाती है। और भी BE Automobile Engineering Course में कई सारे सब्जेक्ट होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान पूरे करवाए जाते हैं। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एडमिशन प्रोसेस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आप BE Automobile Engineering Course में आप किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए आपको 12th की क्लास को पास करना होगा। आपको 12th की क्लास फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स के सब्जेक्टों के साथ पास करना होगा। 12th की क्लास पास करने के बाद दोस्तों आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। जब आप एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर कर लोगे आपको कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना फिर भी आप किसी प्राइवेट कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो। तो यह सिर्फ कॉलेज के ऊपर ही डिपेंड होता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपसे BE Automobile Engineering Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपका जो डाउट होगा इस कोर्स के रिगार्डिंग वो क्लियर हो चुका होगा। लेकिन फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में काफ़ी कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।